तो गाइज आज का आज जो हमारा टॉपिक है ना बहुत ही खास है, क्योंकि आज हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं class 10th के लिए है, और जो कि आप इजीली देख सकते हैं ncert solution, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर हमारा जो चैप्टर का नाम है ना वह है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं कि यहाँ पर जो चैप्टर का नाम क्या है, रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, ठीक है। तो आज के इस video mein हम यह जो चैप्टर है इसको हम समाप्त कर देंगे। और गाइज यहाँ पर मैं आपको यह क्लियर करूँगा इस video में, अगर आपको कुछ भी नहीं आएगा समझ में ना तो यार वीडियो के नीचे कुछ भी लिख कर चले जाना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी चीज़ें हैं जो कि आप इजीली देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आज अध्याय समाप्त हो जाएगा, जो कि क्या है, मैंने इसमें पूरा ही पूरा नोट्स तैयार कर दिया है और आज आपको क्या है पूरा ही पूरा अध्याय समाप्त हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप इजीली अगर देखेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को भी मिलेगा कि साथ ही आपको नोट्स मिलेगा। बाय मिस्टेक अगर आप नहीं लिख पाते हैं तो आपको क्या है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ वहाँ पर चिपकाया जाएगा, आप वहाँ से यानी कह सकते हैं नोट्स वहाँ पर देंगे और आप वहाँ से ना यार इजीली लिख लेना, ठीक है। तो जाहिर सी बात है यार, अब चलते हैं चैप्टर की ओर और एकदम मस्ती से और शुरुआत करते हैं मज़े तरीकों से। तो यहाँ पर सबसे पहले आज के इस टॉपिक में यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर आपको बताने क्या वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है, ठीक है। तो यार रासायनिक अभिक्रिया होती क्या है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे परिभाषा तो कुछ इस प्रकार के आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक या एक से अधिक नए गुणधर्म वाले पदार्थ का निर्माण करते हैं। तो गाइस वही तो है आपका रासायनिक अभिक्रिया। कहने का मतलब नहीं समझें गाइस, कहने का मतलब यह है कि जब दो पदार्थ, अगर दो से भी ज़्यादा है, जैसे एक यहाँ पदार्थ है और एक यहाँ पदार्थ है, दो भी है तो चलेगा, अगर दो, दो से भी ज़्यादा भी अधिक है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर, जैसे आप एग्जाम्पल समझिए, जैसे आपका दाल होता है तो दाल में यार दो या दो से अधिक पदार्थ भी मिले होते हैं। जैसे एक बात करते हैं तो आप कह सकते हैं जब दाल बनता है तो उसमें तेल का भी ज़रूरत होता है, पानी का भी ज़रूरत होता है, मिर्च का भी ज़रूरत होता है और सरसों का भी ज़रूरत होता है। यानी बहुत सारे दो या दो से अधिक पदार्थ का होता वहाँ पर मिलते हैं।
तो इसमें ही बस सिंपल से यहाँ पर देखना है आपको कि दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक या एक से अधिक, यानी एक भी हो सकता है नया पदार्थ या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो एक या एक से अधिक नए गुणधर्म वाला, यानी नया गुणधर्म वाला, जैसे कह सकते हैं अगर कोई गैस है तो अगर कोई द्रव्य में हो जाएगा, कोई द्रव्य है तो गैस में हो जाएगा, और आप समझ सकते हैं ठोस है तो द्रव में हो जाएगा। तो इस इस प्रकार के आपको नए गुणधर्म वाले क्या बन जाएंगे, पदार्थ यहाँ पर निर्माण हो जाएंगे, यानी निर्माण यानी कहने का मतलब वहाँ पर बन जाएंगे, ठीक है। तो जैसे अगर आप एग्जाम्पल देखें तो बहुत ही सिंपल है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर हाइड्रोजन जो है वो क्या है, एक अलग पदार्थ है, ठीक है, और ऑक्सीजन भी क्या है, एक अलग पदार्थ है। तो गाइस हमारा जो हाइड्रोजन होता है ये अलग पदार्थ है और ऑक्सीजन होता है, जब दोनों मिल गए तो यार क्या बना गया, जल बन गया, जो कि क्या है, एक नया पदार्थ है। तो गाइस यही तो है आपकी रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है। तो आई कि नहीं आई, चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस यहाँ पर आप इजीली देखें तो यहाँ पर मैंने नीचे ऐड कर दिया है, ओहो, तो मैंने यहाँ पर यार ऐड कर दिया है कि हाइड्रोजन क्या है, सबसे मतलब ज़्यादा ज्वलनशील गैस, यानी जलने में बहुत मतलब हेल्प करता है अगर जहाँ भी हाइड्रोजन गैस है। जैसे हमारा जो सूर्य का गोला होता है उसमें हाइड्रोजन गैस ज़्यादा होता है, यानी हाइड्रोजन गैस सबसे ज़्यादा ज्वलनशील क्या है, गैस है, ठीक है। और इसके बाद तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑक्सीजन क्या है, हमें तो एक कोई चीज़ को हम जब लहराते हैं यानी जब कोई चीज़ में आग लगाते हैं तो हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती ही होती है। तो गाइस यहाँ पर आपको तो इजीली आ गई होगी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिले तो क्या आपको जल जो है क्या है, एक नया पदार्थ है। तो गाइस यही आपका क्या है, रासायनिक अभिक्रिया। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं, सॉरी यहाँ पर, हाँ, अगर आप इसे लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोक कर लिख लीजिए, अन्यथा आप क्या कीजिएगा कि यहाँ जो नोट्स दिया रहेगा उसमें से आप लिख लीजिएगा। जो मैं यहाँ पर बताऊंगा ना वही आपको नोट्स में भी होगा, ठीक है। तो आपको घबरानी नहीं है, आप सही जगह पर आए हैं, ठीक है। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। यहाँ पर अगर और भी सिंपल से देखें तो यार यहाँ पर अगर हम सिंपल से अगर रासायनिक अभिक्रिया का परिभाषा देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कह सकते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसका प्रकृति एवं पहचान बदल जाता है। कहने का मतलब है कि वो पहले से क्या था, एग्जाम्पल समझिए, पहले से मिट्टी क्या होता है, पहले से मिट्टी आप समझ रहे हैं कि मिट्टी हमारा भुरभुरा होता है, तो यार एक जो हमारा ईंट होता है वो बदल जाता है, उसका पहचान अलग हो जाता है ना, तो हो जाता है अलग। तो गाइस यहाँ पर वही है कि लिखा हुआ है कि रासायनिक अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसका प्रकृति एवं पहचान बदल जाता है। तो गाइस अगर हम घरेलू अगर बोलचाल की भाषा में देखें तो जैसे आप देख सकते हैं कि दूध से दही बन जाना, ठीक है, तो यार दूध है तो दही बन जाना, या कह सकते हैं लोहे पर जंग लगना। तो हालांकि यह क्या है, यह सब क्या है, यह आपके अभिक्रिया ही है।
तो रासायनिक अभिक्रिया ये सब क्या है आपको दिखने को मिलेगा। तो यह भी आपके सामने परिभाषा है, अगर आप चाहते हैं तो इजीली यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को रोकिए और यहाँ पर लिखने का प्रयास कीजिए। और मैं यहाँ पर ज़्यादा बोलने का फास्ट मतलब ज़्यादा बोलने का प्रयास कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि चैप्टर जो है जल्द ही यहाँ पर समाप्त हो जाए। तो गाइस यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि मैंने लिखा क्या हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखेंगे तो लिखा हुआ है रासायनिक अभिक्रिया के लक्षण, यानी जब हम अभिक्रिया होता है तो यार उसमें क्या क्या चेंजिंग आती है, क्या क्या बदलाव आता है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा बहुत ही आसानी से। अगर इसको हम बड़ा कर लेंगे तो बेहतर होगा। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा हुआ है कि अवस्था में परिवर्तन और रंग में परिवर्तन और तापमान में परिवर्तन और गैस का उत्सर्जन। कहने का मतलब है कि यार जब रासायनिक अभिक्रिया होगा तो अवस्था में परिवर्तन होगा। जैसे आप यहाँ पर अभी जो यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने दिया हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, तो गाइस यहाँ पर आप देखें कि हमारा क्या था, हाइड्रोजन भी एक गैस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख दिया है ज्वलनशील गैस, और इसके बाद आप यहाँ पर हाइड्रोजन भी गैस है और ऑक्सीजन भी गैस है। तो गैस गैस मिलकर आपको जल बना दी। तो जल क्या होता है, तो एक द्रव होता है। तो यार एक जल क्या है, द्रव, यानी इसके अवस्था में परिवर्तन हुआ। तो गाइस जब परिवर्तन होता है, जैसे कोई चीज़ हम बदलते हैं तो उसके अवस्था में परिवर्तन होता है। लाइक बात करें तो हमारा जो द्रव है वो गैस में बदल जाएगा और ठोस है तो द्रव में बदल जाएगा। तो ये आपको क्या है, ये अवस्था में परिवर्तन है। और इसके बाद जो है दूसरा है रंग में परिवर्तन। तो रंग आप समझ रहे हैं, अगर कोई, अगर आप लोहा को देखें तो वह क्या हो जा, कि क्या होता है, पहले से चमकदार होता है और जैसे ही कुछ दिन अगर हवा के संपर्क में होता है तो वह क्या होता है कि उसमें जंग लग जाता है। तो यह भी आपको क्या है, रंग में परिवर्तन है। और इसके बाद तापमान में भी परिवर्तन, कि कोई वस्तु ठंडा है तो कुछ देर के बाद हो सकता है वो गर्म हो जाए, हो सकता है वो ठंडा हो जाए। तो यह भी आपका क्या है, तापमान में परिवर्तन क्या है, यह आपका रासायनिक अभिक्रिया के लक्षण है। तो यह भी बात आपको ख्याल रखनी है। तो जहाँ पर मतलब जब जब अभिक्रिया होंगे तो ये सब चीज़ों को वहाँ पर सामना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक और आ जाता है, गैस भी निकलेगा वहाँ से, गैस का उत्सर्जन, यानी उत्सर्जन कहने का मतलब होता है ए, किसी भी चीज़ को निकलना। तो यहाँ पर गैस भी निकलेगा, ठीक है। तो यह बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस यहाँ पर आप इजीली देखें तो मैंने क्या लिख दिया है कि दैनिक जीवन में होने वाली, दैनिक जीवन में होने वाली रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण। जय गाइस दैनिक जीवन का मतलब आखिर होता क्या है, तो गाइस जो हमारा रोज रोज दैनिक जीवन का मतलब रोज रोज का, यानी जब रोज रोज में हमारा जो रासायनिक अभिक्रिया होता है तो उसमें क्या क्या उदाहरण है आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं।
तो गाइस वीडियो क्या आपको अच्छी लग रही है यार, लग रही है तो यार वीडियो को कर दो लाइक। और चलिए अब हम समझते हैं, यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप आसानी से देखेंगे तो मिलेगा आपको दैनिक जीवन में रोज़ रोज़ का यह जो रासायनिक अभिक्रिया है, जैसे मैं आपको भोजन का पचना, गाइस जैसे हमारा भोजन कठोर होता है, नॉर्मल भी होता है, ऐसा नहीं है कि सब कठोर ही होता है। तो यार भोजन का चूर चूर होना यानी पचना यार आपको कहलाता क्या है, यह रासायनिक अभिक्रिया का क्या है, यह उदाहरण है, ठीक है। और इसके बाद है श्वसन। तो गाइस श्वसन भी हमारा क्या है, एक रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है। तो अगर आप इजीली समझे तो हमारा जो श्वसन होता है, जैसे हम कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं, छोड़ते हैं और ऑक्सीजन लेते हैं, तो यह भी आपका क्या है, श्वसन जो भी है हमारा क्या है, एक रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है। और इसके बाद इजीली आप समझे जाए तो लोहे पर जंग लगना भी क्या है एक, तो लोहे पर जंग लगना भी आपको क्या है, यह यार रासायनिक अभिक्रिया का क्या है, उदाहरण है। तो यहाँ पर आप और भी देख सकते हैं, दही का बनना, मैग्नीशियम रिबन का जन जलना यानी दहन, तो यह आपका क्या है, रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है। तो यह भी बात आपको लगता है आसानी से क्लियर हो गई होगी। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो और यहाँ पर अगर इजीली देखें तो और किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को, हाँ याद रखें बात मेरे साथ ही, यहाँ पर जो रासायनिक अभिक्रिया होता है उसे हम भौतिक विधियों द्वारा अलग अलग नहीं कर सकते, यानी तो उलट पलट नहीं कर सकते हैं, तोड़ ताड़ नहीं कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, मतलब कि ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने बहुत ही बारीकी से लिख दिया है कि मतलब कि ये कि नए पदार्थ को हम फिर से वापस नहीं ला सकते हैं। जैसे जल बना तो जल को हम फिर से वही अवस्था में नहीं ला सकते हैं जैसे कि वह मिलकर बना था, यानी उसको भौतिक विधियों द्वारा क्या कर नहीं कर, हम उलट पलट नहीं कर सकते हैं, तोड़ ताड़ हम नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे भौतिक विधियाँ हमारे पास जैसे कक्षा नाइन्थ में आपको देखने को मिला होगा कुछ इस, इस प्रकार के। तो भौतिक विधियाँ जैसे एक होता है वाष्पीकरण और एक होता है ऊर्ध्वपातन और इसके बाद होता है आवस, यहाँ पर देख सकते हैं अवशन, अब होता है अपकेंद्रीकरण। तो ये सब आपके सामने जो दिख रहे हैं यह क्या है, भौतिक विधियाँ है। तो आपको बस यहाँ पर ये बात ख्याल रखनी है कि हमारा जो रासायनिक अभिक्रिया होता है ना, उसको हम भौतिक विधि द्वारा उसको तोड़ नहीं सकते हैं, केवल और केवल रासायनिक विधि द्वारा क्या हम इसको तोड़ सकते हैं। तो यह भी बात आपको लगता है क्लियर हो गई होगी। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आप इजीली देखेंगे तो मैंने लिखा क्या है कि अभिकारक। तो अभिकारक अब हम समझते हैं और इसके बाद समझेंगे उत्पाद कि यह आखिर होता क्या है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि ऐसे पदार्थ, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग यानी हिस्सा लेते हैं वे आपका क्या कहलाते हैं, अभिकारक कहलाते हैं। अभी आपको गौर करनी है बातों पर, आपको मैं ऐसा समझाऊंगा ना यार, आप कभी भूलोगे नहीं जल्द, ठीक है। और हाँ यार, आप एक बात याद रखना, समझना और ना समझना तो सिर्फ आपके ऊपर ही ना निर्भर करता है। तो ठीक है यार, यहाँ पर आप देखो अब समझना क्या है उत्पाद। तो उत्पाद यहाँ पर जो परिभाषा है कि ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है, यानी कहने का मतलब यह कि हमारा जब पदार्थ कोई चीज़ मिलता है तो वह जो नया पदार्थ बना वह आपको क्या कहलाता है, उत्पाद कहलाता है। जैसे यहाँ पर अगर आप एग्जाम्पल समझें तो मैंने यहाँ पर लिख क्या रखा है कि यार जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर जो जल बनाते हैं यानी पानी का निर्माण करते हैं, तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखेंगे तो यार आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर ये पदार्थ और ये पदार्थ यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर के आपको क्या बना, पानी बना। तो यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या है, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या है, अभिकारक है। क्या है, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या है, तो अभिकारक हैं। और यहाँ पर यह जो जल बना यानी जो पानी बना, पानी क्या है, उत्पाद है। ठीक है, तो यह बात आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? मैं आशा करता हूँ यह भी बात आपको आसानी से दिमाग में चली गई होगी। चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस यहाँ पर अब हम समझते हैं, आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब हम समझते हैं रासायनिक समीकरण। यह रासायनिक समीकरण होता क्या है, हमने रासायनिक अभिक्रिया तो बात कर लिया, अब हम समझते हैं आखिर यह रासायनिक समीकरण होता क्या है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इजीली देखेंगे तो परिभाषा भी आपको बहुत ही शानदार मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। तो इसमें लिखा हुआ है कि रासायनिक अभिक्रिया को, जी हाँ गाइस, रासायनिक अभिक्रिया तो हम पढ़ लिए, यानी वैसे अभिक्रिया यानी जब दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक या एक से अधिक पदार्थ का निर्माण करते हैं तो गाइस वही तो है आपका रासायनिक अभिक्रिया। तो रासायनिक अभिक्रिया को रासायनिक समीकरण के द्वारा निरूपित किया जाता है, यानी लिखा जाता है, सूचित किया जाता है। और रासायनिक समीकरण को अभिकारक, यहाँ पर देख सकते हैं अभिकारक और उत्पादों में पदार्थ के प्रतीक यानी सूत्रों का यानी संकेत का इस्तेमाल किया जाता है। कहने का मतलब है गाइस, जैसे आप कभी ए, देखे होंगे हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन का जो हमारा प्रतीक होता है, जो हमारा सूत्र होता है, वह क्या होता है, एच होता है। जिस तरह हमारा हाइड्रोजन का एच होता है, हीलियम का एच ई होता है, लिथियम का एल आई होता है, वही आपका होता है क्या पदार्थ, वही पदार्थ का यहाँ पर सूत्र इस्तेमाल करना है। तो हाइड्रोजन का हम हाइड्रोजन नहीं लिखेंगे, उसका संकेत मतलब उसका सूत्र हम यूज करेंगे। जैसे हाइड्रोजन का क्या लिखेंगे हम, तो एच लिखेंगे, ठीक है। तो यह बात आपको ख्याल रखनी है। अब बहुत सारे जैसे ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन हम नहीं लिखते हैं, लेकिन हम उसको ओ लिखते हैं। तो ओ हमारा क्या है, वो पदार्थ का क्या है, वह सूत्र है, यानी वह क्या है, एक उसका संकेत है, ठीक है। तो यह आपको बात क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। और इसके बाद है प्रतीकों के साथ उनकी भौतिक अवस्था को भी दर्शाया जाता है। अब भौतिक अवस्था क्या होता है गाइज, जैसे कोई पदार्थ ठोस है होता है तो कोई पदार्थ द्रव होता है तो कोई पदार्थ गैस होता है और कोई पदार्थ जलीय विलयन होता है। तो इसको भी दर्शाया जाता है, जो कि आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है, यहाँ पर आप देखने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर मैग्नीशियम रिबन को यानी का यहाँ पर लिखा हुआ है और वायु यानी ऑक्सीजन में दहन कर यह क्या बनाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। यानी कहने का मतलब है गाइज, यहाँ पर आप इजीली ध्यान दीजिएगा जो मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ। जैसे हमारा जो मैग्नीशियम होता है तो मैग्नीशियम का क्या होता है, एम जी और प्लस यहाँ पर ओ टू, यानी ओ टू हम यहाँ पर लिख दिए और यहाँ पर एरो। तो गाइस जैसे ही मैग्नीशियम प्लस ओ टू यहाँ पर जब मिलते हैं तो यहाँ पर क्या बनाता है, एम जी ओ, यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। तो अब हम अब बत, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि यार मैग्नीशियम क्या है तो आप नहीं ना बता पाएंगे। तो यहाँ पर आपको सूत्र का इस्तेमाल किया जाता है जो कि आप इजीली देख सकते हैं। तो यहाँ पर भौतिक अवस्था को बताने के लिए, यानी अगर कोई ठोस होगा ना गाइज, तो आपको वहाँ पर एस लिखनी है, ठीक है। तो अगर कोई ठोस होगा तो आपको क्या लिखनी है, एस लिखनी है। और इसके बाद कोई द्रव होगा तो आपको क्या लिखनी है, एल लिखनी है। और इसके बाद अगर आप देख सकते हैं द्रव यानी लिक्विड, और कोई गैस होगा तो आपको क्या लिखनी है, जी, यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं। और इसके बाद ए क्यू लिख सकते हैं जब जब हमारा रहेगा जलीय विलयन यानी एक्वस। तो ये सब बातों को आपको काफ़ी ख्याल रखनी है। अगर आप ख्याल रखेंगे तो आप इजीली समझ पाएंगे। और देखो यार, हर चैप्टर इजी ही है, पर निर्भर करता है आप पर कि इसको समझना किस तरह से है। तो अगर आप अगर इजीली इसको ले लेते हैं तो आप इसको इजीली आप बिल्कुल आसानी से समझ जाएंगे, इतना आसानी से ना कि आप कभी सोच नहीं सकते, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर यह भी बात आपको समझ आ गई होगी और आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो हमारा एम जी है वह क्या है, तो एम जी हमारा ठोस है, तो ठोस है तो हम यहाँ एस का उपयोग करेंगे, ठीक है। और इसके बाद हमारा ऑक्सीजन क्या है, तो यह गैस है, तो गैस के लिए हम क्या करेंगे, जी का उपयोग करेंगे। और इसके बाद हमारा जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है यह क्या है, तो आपको यहाँ पर अब बन जाएगा यह ठोस, तो ठोस के लिए हम क्या लिखेंगे, एस लिखेंगे। तो गाइस यही थी आपको प्रतीक का यूज, मतलब यहाँ पर जो प्रतीक दिए हुए हैं इन सभी का उपयोग करना है। और गाइज मैं बता दूं कि अगर आपको रासायनिक समीकरण को संतुलित करना नहीं आता है तो हमारे वीडियो, यह जो वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके देख लीजिएगा। तो आपको ना यार रासायनिक समीकरण को संतुलित करना चुटकी में आप हल कर दोगे। तो गाइस वहाँ से आप देख करके और इजीली आप वहाँ से मतलब संतुलित करना सीख जाएंगे रासायनिक समीकरण को, ठीक है। तो अब हम चलते हैं आगे की बातों पर, और यहाँ तक की बात आ गई हो तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिखना, ठीक है।
तो गाइस यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है, मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है एम जी क्या है। तो आप यहाँ पर इजीली अगर देखें बड़ा कर कर तो यहाँ पर देख सकते हैं एम जी यानी क्या है, तो एम जी यानी आप कह सकते हैं एस है, तो यार सॉलिड है, सॉलिड यानी क्या होता है तो आप इजीली बता सकते हैं ठोस। और इसके बाद ऑक्सीजन क्या है, तो ऑक्सीजन हमारा गैस है। और इसके बाद यहाँ पर एम जी ओ यानी क्या है यह, तो आप यहाँ पर एम जी ओ क्या है, तो ठोस है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं। अब हम समझते हैं आगे की बातों, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो मैंने लिखा क्या हुआ है, आपको लगता है आसानी से नहीं दिख पड़ रहा होगा। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा हुआ है कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है। जी गाइस अगर हम रासायनिक समीकरण को संतुलित करते हैं तो मतलब करना क्यों आवश्यक है, आखिर जरूरत क्या थी हमें। तो गाइस हमारा जब द्रव्य संरक्षण का नियम जो होता है ना, वह हमारा कहता है कि आप यहाँ पर इजीली देखेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि किसी भी पदार्थ, थोड़ा सा इसको हम, हम्म, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में, ठीक है, न तो द्रव्यमान का निर्माण होता है और न ही उसमें विनाश होता है, ठीक है। तो हमारा द्रव्यमान संरक्षण का जो नियम कहता है कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में न तो द्रव्यमान का निर्माण होता है और न ही विनाश होता है। इससे हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया से पहले यानी अभि रासायनिक अभिक्रिया के पहले क्या होता है, तो अभिकारक, और उसके बाद उत्पाद जो होते हैं हमारे, तो प्रत्येक पदार्थों के परमाणुओं की संख्या क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। तो हमें करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर बराबर ही नहीं होगा परमाणुओं की संख्या तो संतुलित करने से हमें क्यों मतलब फ़ायदा ही क्या रह जाएगा। तो संतुलित करना हमें इसलिए आवश्यक है ताकि उसके दोनों तरफ परमाणुओं की संख्या बराबर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर इजीली अगर आप देखें तो मैंने यहाँ पर और भी बातों को यहाँ पर मैंने लिख दिया है जो कि आप इजीली देख सकते हैं कि परमाणु संख्या, परमाणु संख्या, परमाणु की संख्या इसलिए बराबर होनी चाहिए क्योंकि द्रव्यमान किस चीज़ पर डिपेंड करता है, यानी डिपेंड यानी निर्भर करता है किस चीज़ पर, तो परमाणु पर, ठीक है। तो आपको यह भी बात क्लियर याद होनी चाहिए। और अब हम समझते हैं, इजीली यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर और भी बातें हैं, लिखा हुआ है कि परमाणु संख्या बराबर होगी तभी दोनों तरफ द्रव्यमान भी बराबर होगा। तो संतुलित करना अगर आपको नहीं आता है गाइज तो इस वीडियो के नीचे मैंने एक वीडियो बना दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, तो वहाँ से आपने यार इजीली देख लेना, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो अगर आपको यहाँ तक की बात अगर आपको इजीली आ गई हो तो अब हम समझते हैं आगे की बातें, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो मैंने लिखा क्या है, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। ऐसे तो हमारे रासायनिक अभिक्रिया के पांच प्रकार हैं और दो हमारे क्या है, तापमान के आधार पर है, ठीक है। तो हम सबसे पहले पांचों अभिक्रिया को हम जानेंगे कि यह हमारा जो रासायनिक अभिक्रिया के जो पांचों प्रकार हैं वे क्या क्या हैं। तो हमारा जो सबसे पहला जो प्रकार आता है ना, वह आता है, यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं रासायनिक अभिक्रिया, सॉरी रासायनिक अभिक्रिया नहीं, संयोजन अभिक्रिया।
ठीक है। तो अब हम समझते हैं संयोजन अभिक्रिया यह आखिर है क्या, समझें। तो गाइस यहाँ पर इजीली आप देखें तो डिफिनेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि इस अभिक्रिया में, अभिक्रिया यानी दो चीज़ों का मिलाव, दो या दो से अधिक चीज़ों का मिलाव, ठीक है। तो इस अभिक्रिया में गाइज दो या दो से अधिक अभिकारक, अभिकारक तो आपको पता है ना, अभिकारक आपको पता है कि नहीं पता है? जी हाँ, मैंने आपको पीछे अभी भी बताया कि यार हमारा जो अभिकारक होता है वह क्या होता है, तो अभिकारक होता है ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं। जैसे आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं कि ए और बी क्या है, तो एक अभिकारक है, ठीक है। तो ए और बी क्या है, तो अभिकारक है। तो ये दोनों मिलकर एक, यहाँ पर देख सकते हैं अभिकारक मिलकर एक यानी एकल उत्पाद बनाते हैं, यानी एकल उत्पाद जैसे आप देख सकते हैं सी, यानी जब दो या दो से अधिक चीज़ मिलकर कोई एक ही चीज़ का निर्माण करते हैं तो गाइस वही आपका क्या कहलाते हैं, संयोजन अभिक्रिया। यह भी बात आपको आसानी से चली गई होगी भेजा में, तो आप इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल देखने का प्रयास कीजिए और मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो कोयले का दहन में आखिर होता क्या है, तो कोयले का दहन में एक तो कार्बन होता है, तो कार्बन का जो हमारा कार्बन क्या है, तो एक हमारा सॉलिड, सॉलिड यानी ठोस है, तो हमने एस यहाँ पर प्रतीक लिख दिया है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर ओ टू, ओ टू क्या है, तो गैस। तो गाइस जब ये दोनों मिल करके, जब ये दोनों मिले तो आपके जो नए पदार्थ बने, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, तो यार यहाँ पर आपको देखने को क्या मिल रहा है, तो जब यहाँ पर दो चीज़ मिले, ठीक है, तो दो चीज़ मिले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड निर्मित हुए। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, एक गैस है। तो यानी जब दो चीज़ मिल करके और एक ही चीज़ का निर्माण करते हैं, दो या दो से अधिक मिलकर अगर एक ही चीज़ का निर्माण करते हैं तो गाइस वही आपका क्या कहलाता है, संयोजन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर सबको सब संतुलित कर दिया है। यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो मैंने संतुलित कर दिया, तो आपको संतुलित करना नहीं आता है तो भाई हम प्लीज़ आपसे यही कहना चाहते हैं, नहीं आता है तभी देखिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप यार वहाँ से ज़रूर देखना अगर नहीं आता है तो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखोगे तो टू एच टू यानी हाइड्रोजन क्या है, तो एक गैस है, मैंने संतुलित कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एच टू क्या है, टू एच टू ये आपका गैस है, और इसके बाद ऑक्सीजन। जब ये दोनों मिले यानी एक या एक से अधिक मिले, तो ये दोनों जब मिले तो आपका एक नया पदार्थ बना, जैसे कि आप देख सकते हैं एच टू ओ, यानी यहाँ पर मैंने संतुलित कर दिया है तो टू एच टू ओ लिख दिया है। तो क्या यहाँ पर आप इजीली देखें तो दो चीज़ मिले और एक चीज़ का निर्माण किए, तो यह क्या है आपका, यही तो है आपका संयोजन अभिक्रिया।
यह बात आपको समझ लगता है आ गई होगी, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट बिंदु पर कि आखिर आगे हम सीखने क्या वाले हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, पहला तो हमारा हो गया, यह था आपका पहला, ठीक है। चलिए अब हम समझते हैं दूसरा अभिक्रिया। यह है आपका दूसरा अभिक्रिया। तो इजीली यहाँ पर देख सकते हैं वियोजन। वियोजन का मतलब अलग होना, इजीली आप समझ सकते हो। अभिक्रिया का मतलब मिलाओ दो या दो से अधिक पदार्थों का, ठीक है। तो वियोजन अभिक्रिया आखिर होता क्या है? तो क्या यहाँ पर आप इजीली परिभाषा देखोगे तो बिल्कुल आसानी से ही मिल जाएगा कि एक अभिकारक, अभिकारक तो आपको पता है ना, आपको पता है, आप घबराइए मत, आपको पता है, बस आपको डर लग रही है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अभिकारक टूटकर, एक अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद में, जैसे हमारा जो है, जब यार जैसे हमारा दाल बनता है तो दाल एक क्या है, एग्जाम्पल समझो, समझने के लिए मैं बता रहा हूँ यार। तो हमारा जो दाल क्या है, तो एक अभिकारक मतलब समझ लो। तो गाइस वह क्या होता है, जब उसको हम तोड़ेंगे तो अलग अलग चीज़ों में बट जाएगा, जैसे कि मिर्च अलग, हल्दी अलग, मतलब अलग हो जाएंगे। तो वो आपको मैं समझाने के लिए लिया था, आप वहाँ पर ये बातों को ना लें, ठीक है। तो यहाँ पर एक अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद में बदल जाए तो गाइस वही तो है वियोजन अभिक्रिया। जैसे मैंने आपको बताया था पीछे कि ए और बी मिलकर क्या बनाता है, तो एक सी बनाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बात अलग है कि ए टूट जाएगा तो आपको अलग अलग क्या हो जाएंगे, तो यहाँ पर बी हो जाएगा और सी हो जाएगा, ठीक है। तो यह बात आपको आसानी से आई कि नहीं आई। वियोजन अभिक्रिया यानी एक अभिकारक टूटेगा ना तो दो या दो से अधिक चीज़ उसमें उत्पाद जो होते हैं वे आपको निकलेंगे, ठीक है। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। और गाइज यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो वियोजन अभिक्रिया होता है वो तीन टाइप्स के होता है। कितने टाइप्स के होता है? तो तीन टाइप्स के होते हैं, यानी तीन प्रकार के होते हैं, जो कि आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखोगे यार, तो पहला जो हमारा प्रकार है वह है ऊष्मीय वियोजन, और इसके बाद है वैद्युत वियोजन, और इसके बाद है प्रकाशीय वियोजन, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको समझते हैं। अगर हम इस, इन तीनों को अगर समझा देंगे तो आपको वियोजन अभिक्रिया आप चुटकी में समझ जाओगे, ठीक है। तो गाइस वीडियो के अंत तक यहाँ पर बने रहना और आगे देखते हैं। अब हम समझते हैं कि ऊष्मीय वियोजन आखिर होता क्या है और इसके बाद वैद्युत वियोजन और इसके बाद हम समझेंगे प्रकाशीय वियोजन, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर इजीली देखें तो मैंने यार लिख क्या रखा है, इजीली आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर साथ ही साथ सबको मतलब एक ही साथ कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इजीली समझ आएगा। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो इसको हम बड़ा कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उष्मीय वियोजन, तो यहाँ पर अगर आप देखें तो लिखा हुआ है उष्मीय वियोजन। तो उष्मीय वियोजन थोड़ा सा इसको हम और भी पतला करते हैं ना, हम्म यहाँ पर अगर आप देखें तो उष्मीय वियोजन लिखा हुआ है। तो उष्मीय वियोजन का यहाँ पर जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार के कि अभिकारक का, जो हमारे अभिकारक होते हैं उनको क्या किया जाता है कि उष्मा यानी गर्मी के द्वारा अलग किया जाता है, यानी गर्मी के द्वारा वियोजन किया जाता है, यानी अलग किया जाता है। तो वही तो आपको क्या कहलाता है, उष्मीय वियोजन। यानी उष्मीय है तो हम इसको उष्मा यानी गर्मी के द्वारा इसको अलग करेंगे तो यह आपको क्या कहलाएगा, उष्मीय वियोजन। जैसे आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं भाई, यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, उदाहरण से आप समझने का प्रयास करना यार। जैसे ही आपको सी ए यानी आप इजीली समझे तो सी ए का मतलब क्या होता है, तो कैल्शियम, और सी ओ थ्री यानी कार्बोनेट। तो यह क्या है, तो हमारा एस है यानी ठोस है, ठीक है। तो मैं आपको बार बार आप नहीं बोलूँगा कि यह ठोस है तो यह गैस है, आप प्रतीक से समझिएगा, ठीक है। तो क्या यहाँ पर सी ए सी ओ थ्री को जैसे ही अगर हम उष्मा देते हैं तो यह क्या होता है कि देख सकते हैं आप दो या दो से अधिक चीज़ों में टूट गया। हमारा वियोजन का मतलब क्या था कि एक पदार्थ को अगर हम तोड़ें तो बहुत सारे यानी दो या दो से अधिक में यह क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर इजीली देखोगे साथी तो लिखा क्या हुआ है कि सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट, यह अगर हम इसको हम उष्मा देंगे यानी गर्मी देंगे ना तो वो दो चीज़ों में टूट जाएगा। जैसे कि हम देख सकते हैं कैल्शियम ऑक्साइड और यहाँ पर आप देख सकते हैं सी ओ यानी कह सकते हैं क्या, तो सी ओ यानी आप इजीली देख सकते हैं ये सब क्या है, एक गैस है। सी ओ यानी आपका हो जाता है कार्बन, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो गाइस यहाँ पर यह जो मैंने अभी इसमें जो सी ओ है ना टू यहाँ पर नहीं लिखाई है, तो आप यहाँ पर माफ़ करना, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब एक चीज़ टूटा तो दो चीज़ का निर्माण हुआ, तो यही तो आपका क्या है, वियोजन है। लेकिन यहाँ पर उष्मा के द्वारा तोड़े तो यह क्या है, उष्मीय वियोजन, ठीक है। तो यह आपको लगता है यार कि आसानी से आ गई होगी, तो उष्मीय वियोजन आपको समझ आई कि नहीं आई? आ गई हो तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। और यह तो था क्या था, पहला प्रकार था। अब यहाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा प्रकार है वैद्युत वियोजन।
तो वैद्युत वियोजन यानी विद्युत के द्वारा, ठीक है, यानी एक अभिकारक को यहाँ पर आप देख सकते हैं वैद्युत वियोजन यानी विद्युत के द्वारा तोड़ना आपको क्या कहलाएगा। तो यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं परिभाषा जो है लिखा हुआ है कि विद्युत धारा के प्रवाहित होने पर, विद्युत धारा हम जैसे ही वहाँ पर प्रभावित मतलब पार करते हैं तो वहाँ पर जो टूटता है हमारा वो आप इस प्रकार के देख सकते हैं। तो वैद्युत वियोजन का जो आप डेफिनेशन लिखना चाहोगे यार तो इजीली आप यहाँ पर ये है लिख लीजिएगा। तो अगर हम इसको एग्जाम्पल से समझे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे आप देखें टू एच टू यानी आप देख सकते हैं टू एच टू यानी यहाँ पर यह क्या है, जल है। मैंने यहाँ पर संतुलित कर दिया है तो आपको यहाँ पर घबरानी नहीं है, एकदम समझें। तो गाइस यहाँ पर आप इजीली देख सकते हो कि यार वैद्युत धारा जैसे ही हम इसमें पार करते हैं तो गाइस हमारा दो चीज़ में यह टूट जाता है। जैसे आप देखेंगे तो टू एच टू यानी यह क्या है, तो गैस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यानी आप इजीली समझ सकते हैं। और इसके बाद एच क्या है, तो हमारा गैस होता है। तो यार मैंने बार बार जो हमारा जो अब, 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 क्या कह सकते हैं यार, रासायनिक अवस्था को बताने के लिए जो हम यहाँ पर सूत्र हम बार बार इस्तेमाल कर दिए हैं, तो आप यहाँ पर समझ लीजिएगा, ठीक है। तो क्या यहाँ पर टूट के यह दो चीज़ में हो गया, तो यह दो चीज़ में हो गया तो यह किसके द्वारा हुआ, तो वैद्युत के द्वारा। तो वैद्युत के द्वारा अगर अलग होगा ना गाइस, तो यही तो है आपका क्या, वैद्युत वियोजन। आए कि नहीं आई, चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। यहाँ तक की बात आपको ए, मतलब क्लियर हो गई होगी। तो आप यहाँ पर उदाहरण से भी समझने का प्रयास कीजिए और आप देखिए आगे की बातें। तो यहाँ पर अगर आप इजीली समझेंगे गाइज, तो यहाँ पर मैंने ए, और इसको अगर बड़ा कर दें, जी हाँ मैं इसको बड़ा कर दे रहा हूँ। तो गाइज यहाँ पर है, आप देख सकते हैं यह क्या है, आप यहाँ पर प्रकाशीय वियोजन है। तो प्रकाशीय वियोजन यहाँ पर थोड़ा सा मैंने यहाँ पर डाउट नहीं दिया है, तो आप यहाँ पर समझिएगा। तो यहाँ पर प्रकाशीय वियोजन का जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है कि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होने वाला वियोजन, वियोजन यानी टूटना, अलग-अलग होना। तो गाइस प्रकाश की उपस्थिति में वियोजन होना आपको क्या कहलाएगा, वही तो आपको क्या कहलाएगा, प्रकाशीय वियोजन। एग्जाम्पल अगर आप देखोगे यार, तो जैसे ए जी यहाँ पर मैंने संतुलित कर दिया है तो टू ए जी सी एल, तो यहाँ पर जैसे ही हम सूर्य की प्रकाश देते हैं तो यह दो चीज़ों में यहाँ पर टूट जाता है, जैसे कि टू ए जी और यहाँ पर प्लस सी एल जी। तो गाइस यहाँ पर मैंने लिख दिया है नीचे कि आखिर आप देख सकते हैं कि ए जी का मतलब क्या होता है, सिल्वर, और सी एल का मतलब क्लोराइड। तो आप यहाँ पर इजीली समझ सकते हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर हमारा यह क्या था, तीसरा क्या था, प्रकार था किसका, तो वियोजन अभिक्रिया का, ठीक है। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो यह आपको समझ आई कि नहीं आई, बिल्कुल आ गई होगी। तो अब यार हम समझते हैं आगे की बातें।
तो गाइस यहाँ पर हमारा जो तीसरा अभिक्रिया वह है विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन का मतलब होता है यार एक जगहिया पर बार बार छेड़खानी करना, मतलब जहाँ होना यार बहुत छेड़खानी, उलट पलट करना, आपको क्या कहलाता है, विस्थापन। तो विस्थापन अभिक्रिया का जो हमारा परिभाषा है यहाँ पर आप यार इजीली देख सकते हो कि इस अभिक्रिया में क्या होता है कि अधिक क्रियाशील तत्व, अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को क्या कर देता है, उसके मिश्रण से विस्थापित, यानी कोई चीज मिश्रण कोई चीज का है, यानी यौगिक जो है कोई चीज का बना हुआ है, तो उसमें क्या होगा कि उसको अगर कम क्रियाशील वाला जो हमारा तत्व है वह जो हमारा अधिक क्रियाशील वाला जो तत्व है वो क्या कर देगा, विस्थापित कर देगा कि तू हमारा दुश्मन है, चलो भागो। तो यार यही है यहाँ पर इस अभिक्रिया में होता क्या है कि ज़्यादा अगर क्रियाशील तत्व है तो कम क्रियाशील तत्व को क्या कर देगा, मिला हुआ है तो उसको क्या कर देगा, हटा देगा, यानी उसको विस्थापित कर देगा। तो गाइस अगर आप एग्जाम्पल्स यहाँ पर समझे, देखिए थोड़ा सा कठिन है पर बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप विस्थापन अभिक्रिया का जो परिभाषा देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एफ ई, एफ ई यानी क्या होता है, लोहा। तो हमारा जो लोहा होता है यहाँ पर इजीली आप देख सकते हैं कि याद रहे लोहा जो है कॉपर से क्या है, अधिक क्रियाशील तत्व है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा जो लोहा है, सॉरी यहाँ पर आप देखिए तो हमारा जो लोहा है, लोहा plus C U S four यानी कॉपर सल्फेट। तो कॉपर सल्फेट क्या है, ए क्यू है, यानी जलीय विलयन है, ठीक है। तो F E plus C U S four जैसे ही इन दोनों में मिलाव होता है तो हमारा क्या होता है ना कि लोहा क्या है, अधिक क्रियाशील तत्व है। तो यह क्या करता है, कॉपर को क्या कर देता है ना कि हटो, इसको हटा देता है, इसको मतलब यहाँ से डिलीट कर देता है। तो यहाँ से इसको डिलीट करता है तो हमारा जो एफ ई है यह इसकी जगह पर चला जाता है, ठीक है। तो यह इसकी जगह पर चला जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब यह इसकी जगह पर चला जाएगा और यहाँ से कॉपर को हटा दिया है, आप समझिए वहाँ से कॉपर को यह क्या कर दिया, कौन, तो एफ ई क्या कर दिया, यानी हमारा जो एफ ई है वो यार, तो वो क्या है, कॉपर से क्या है, अधिक क्रियाशील है। तो गाइस वहाँ पर कॉपर को क्या कर देगा, ये हटा देगा और यह यहाँ पर बैठ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर F E S O four हो गया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और लोहा का सल्फेट हो गया। और इसके बाद यह क्या है, तो जलीय विलयन है, तो ये क्यों हो जाएगा। और इसके बाद जो कॉपर यहाँ पर बच गया, इसको क्या किया मैंने कि यार अंतिम, यार गरीब है तो यार लास्ट में तो लिख ही देंगे, यानी जो बच गया उसको क्या करेंगे, अंतिम में इसको हम लिख देंगे, ठीक है। तो कॉपर क्या है, एक सॉलिड है, ठीक है। तो विस्थापन का मतलब क्या, यानी हमरा से ताकतवर है तो हमको जगहिया पर ही चला जाएगा, समझें। तो वही होता है आपको विस्थापन का मतलब, हमको से ताकतवर है तो वो आ जाएगा और कम है तो नहीं आएगा भाई। तो गाइस यही होता है विस्थापन अभिक्रिया में कि यार कम क्रियाशील तत्व है तो उसको अधिक क्रियाशील तत्व क्या कर देगा, अलग कर देगा कि भागो तुम मुझसे दोस्ती नहीं कर सकते हैं, हमारी बराबरी के तू नहीं है। तो गाइस यही होता है विस्थापन अभिक्रिया में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से ना यार समझ आ गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको टाइम देखकर बताता हूँ कि वीडियो कितना मिनट का हो गई। तो गाइस यहाँ पर हमारा जो वीडियो है 40 मिनट यानी 41 मिनट होने वा-, होने वाला है। तो गाइस यहाँ पर अब चलिए हम समझते हैं, यह तीसरा अभिक्रिया तो हो गया। तो गाइस यहाँ पर मैंने और भी बातों को यहाँ पर ऐड कर दिया है जो कि आप देख सकते हैं। एफ ई का मतलब लोहा और सी यू एस ओ फोर का मतलब कॉपर सल्फेट और सी यू का मतलब क्या होता है तो आप देख सकते हैं मैंने लिख दिया है और आप इजीली यार समझ लेना, ठीक है। तो वीडियो लंबी हो जाए उससे हम, हमको दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पर वीडियो लंबी हो या कुछ भी हो बस आपको समझ आनी चाहिए, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप इजीली समझेंगे तो बहुत ही आपको समझ आएगी। तो अब हम समझते हैं अगला जो है द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो गाइस यहाँ पर इसको जरा सा हम इसको जूम करते हैं। तो यहाँ पर अभिक्रिया में लिखा हुआ है कि द्विविस्थापन अभिक्रिया हमारा क्या है, यह चौथा क्या है अभिक्रिया है। तो चौथा अभिक्रिया है तो इसको हम समझते हैं। द्विविस्थापन, विस्थापन में क्या था कि उलट पलट करेगा, कमजोर है तो उसको हटा देगा। तो द्विविस्थापन में क्या है कि दो बार उल्टा पलटी होगा। जी हाँ गाइस, दो बार आपको क्या होगा, उल्टा पलटी होगा, यानी हटा हटावल करल जाएगा, तू हमरा भी बैठ तो तू हमरा भी बैठ, ऐसे हटाओ हटावल करल जाएगा। तो गाइस वही आपको क्या कहलाएगा, द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो अगर आप परिभाषा इसको लिखना चाहते हो तो गाइस यहाँ पर इजीली आप देख सकते हैं। तो इस अभिक्रिया में तत्व दो बार क्या होंगे, विस्थापित होंगे, यानी एक जगह पर से उसको हटाएगा उसको, इसको मतलब इस तरह से होगा। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो मैंने आपको यहाँ पर लिख के क्या रखा है, आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर अगर आप इजीली ध्यान देंगे तो यार देखो यहाँ पर क्या है, एन ए है। एन ए का मतलब क्या होता है, यहाँ पर देख सकते हैं सोडियम, एस ओ फोर रहेगा यानी सल्फेट, यानी बी ए सी एल, यानी देखिए बी ए का मतलब क्या होता है तो बेरियम, और इसके बाद सी एल का मतलब क्या होता है क्लोराइड। तो ये सब अगर आपको यहाँ पर है तो ये सब का नाम यहाँ पर मैंने नीचे लिख दिया है। बी ए का मतलब बेरियम और एस ओ फोर का मतलब सल्फेट, ठीक है। तो यह सब मैं पढ़ूंगा तो अब हिंदी और पिंदी नहीं बतलाऊंगा, तो यहाँ पर आप डायरेक्ट समझिएगा। तो एन ए टू और यहाँ पर एस ओ फोर ये क्या है, जलीय विलयन है, और इसके बाद B A C L two और इसके बाद ए क्यू और बी ए एस ओ फोर और एस लिख कर लिखा हुआ है, और इसके बाद यहाँ पर और यहाँ पर देख सकते हैं टू एन ए सी एल, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर एरो यहाँ पर मेरा छूट चुका है, यहाँ पर हमारा क्या था कि हमारा ना यार एरो यहाँ पर छूट चुका है। यहाँ पर हमारा इस तरह के एरो होता तो यहाँ पर मैंने ऐड नहीं कर पाया। तो यहाँ पर अगर ये जब दोनों अभिक्रिया करेंगे तो आप इजीली यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बस आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि जैसे हमारा N2 है, यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं Cl के साथ मिला हुआ है, मिला हुआ है, यानी Cl के साथ यहाँ पर मिला हुआ है। तो यहाँ पर N2 यहाँ पर जैसे इसमें अगर मिलेगा तो यहाँ पर बेरियम क्या हो जाएगा, यहाँ से हट जाएगा। तो यहाँ पर हट जाएगा तो यह कहाँ पर आ जाएगा भैया, यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर गिजिर बिजिर होने लग रहा है और यहाँ पर आप देखें तो N2 यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा तो ये वाला यहाँ पर जुड़ जाएगा और इसके बाद यहाँ पर B जो है हमारा यह कहाँ पर आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा। यानी B ए का चीज हमारा है तो B का है बेरियम, तो बेरियम जो हमारा यहाँ पर आ जाएगा। तो N तो यहाँ पर से हट चुके हैं तो यहाँ पर आ जाएगा। तो फिर यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप इजीली देखेंगे तो बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगी, समझना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप इजीली देखकर समझ सकते हैं, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। यह तो था क्या था, चौथा अभिक्रिया था। तो हमारा जो पांचवा अभिक्रिया वह क्या है, अब हम चलिए इस, उसको समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बातें को ख्याल रखनी, यह क्या था, तो यहाँ पर चौथा अभिक्रिया था। तो हमारा जो अगला अभिक्रिया है वह है पांचवा अभिक्रिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो नाम है वह है उपचयन अथवा अपचयन अभिक्रिया। तो गाइस हमारा जो पांचवा अभिक्रिया है ना वह क्या है, उपचयन और अपचयन अभिक्रिया है। तो इसको चलिए अब हम समझते हैं। यहाँ पर इजीली हम सबसे पहले समझेंगे कि उपचयन अभिक्रिया होती क्या है। तो यहाँ पर यार मैंने इतना सिंपल सी परिभाषा लिखा है ना, ये आपको सीधे भेजा में ही जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे यार तो लिखा हुआ है कि किसी भी पदार्थ में ऑक्सीजन का बढ़ना यानी वृद्धि होना या कह सकते हैं जुड़ना यानी योग होना, यानी ऑक्सीजन जिसमें जुड़ गया तो गाइज वही आपका क्या कहलाएगा, उपचयन अभिक्रिया। और हाइड्रोजन क्या होगा, घटना यानी हट गया, तो गाइज वो आपको क्या कहलाएगा, उपचयन अभिक्रिया कहलाएगा। तो बस आपको एक छोटी सी बात याद रखनी है इसमें कि उपचयन अभिक्रिया में होता क्या है कि ऑक्सीजन उसमें जुड़ जाएगा और हाइड्रोजन उसमें क्या रहेगा, घट जाएगा। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल समझा रहा हूँ, तो यहाँ पर इजीली आप देखें तो हम यहाँ पर C जो है वह प्लस ओ टू यानी C प्लस ओ टू यह जब जुड़ा तो गाइस यहाँ पर जब जुड़ा तो यहाँ पर क्या, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जुड़ गया, यानी जुड़ गया तो यह क्या हो गया। अगर यहाँ पर नहीं जुड़ता तो यह क्या कहलाता, नहीं जुड़ता तो यह कहला, क्या कहलाता, तो अपचयन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर C प्लस ओ टू जब जुड़ा तो यहाँ पर सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड हो गया। तो यह क्या है, तो उपचयन अभिक्रिया आपको ये है।
यह आपको समझ आ गई होगी। अब हम चलिए समझाते हैं आपको कि अपचयन अभिक्रिया आखिर होता क्या यह क्या था? उपचयन अभिक्रिया, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ और यहाँ पर आप समझने का प्रयास कीजिए। तो इजीली अगर आप समझे गाइज तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर लिखा हुआ है अपचयन अभिक्रिया। यहाँ पर लिखा हुआ है परिभाषा कि किसी भी पदार्थ में हाइड्रोजन का बढ़ना यानी जुड़ना तथा ऑक्सीजन का घटना यानी हटना, यही आपको क्या कहलाएगा? तो आपको कहलाएगा अपचयन। यानी आप इजीली देख सकते हैं यह आपको क्या है, अपचयन अभिक्रिया है। यानी कह सकते हैं हाइड्रोजन का जुड़ना और ऑक्सीजन का हटना। ऑक्सीजन दोस्त यानी हाइड्रोजन दोस्ती कर लेगा और ऑक्सीजन को बेचारा को हटा देगा। तो अगर आप यहाँ पर इजीली समझेंगे ना तो आपको बहुत ही बेहतर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि सी, ओहो, तो यहाँ पर सी प्लस ओ टू बराबर कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ऑक्सीजन क्या हो गया, जुड़ गया। तो ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, उपचयन अभिक्रिया होता है। तो ऑक्सीजन का जुड़ना उपचयन हो गया। तो यहाँ पर आप इजीली देखेंगे तो यार सी यू ओ कॉपर ऑक्साइड, तो copper oxide plus H two और इसके बाद है एरो और इसके बाद है C U plus H two. तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है कि सी यू यानी कॉपर में ऑक्सीजन का हटना। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो कॉपर है इसमें देखिए यहाँ पर क्या है, ऑक्सीजन है। यहाँ पर जैसे ही संतुलित हुआ, जैसे यहाँ पर ये मिला तो यहाँ पर देख सकते हैं कॉपर में ऑक्सीजन है नहीं है, यानी ऑक्सीजन को हटना क्या कहलाएगा, तो अपचयन कहलाएगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप फिर देख सकते हैं कि जैसे यहाँ क्या था, एच टू क्या था यहाँ पर था, और जैसे ही यहाँ पर इधर की ओर आया मिला तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं एच टू ओ यानी ऑक्सीजन क्या हो गया, इसमें जुड़ गया। तो ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाएगा, उपचयन, और ऑक्सीजन का हटना क्या कहलाएगा। यहाँ पर आप देखें तो आपको समझ बिल्कुल आ जाएगी कि कॉपर में क्या हुआ, ऑक्सीजन हट गया। यहाँ पर ऑक्सीजन यहाँ पर है तो यहाँ पर तो हो आपको मतलब समझ नहीं आ रहा होगा। तो यहाँ पर आप देखिए सी यू ए है, सॉरी सी यू ओ है, तो यहाँ पर है सी यू यानी ऑक्सीजन यहाँ से हट गया है, तो हट गया तो यहाँ पर यह क्या कहलाएगा, अपचयन। और यहाँ पर एच टू है तो यहाँ पर ओ आ गया। तो गाइस यही तो है आपको क्या, उपचयन अभिक्रिया। तो यह भी बात आपको क्लियर आ गई होगी। अब हम समझते हैं, और हाँ आप वीडियो को रोक रोक कर और परिभाषा लिखने का प्रयास कीजिए। तो गाइस यहाँ पर मैं टाइम देख लेता हूँ कि आखिर टाइम कितना हुआ। हम्म, तो हमारा पचास मिनट होने ही वाला है, मतलब एक घंटा होने ही वाला है। तो आप यहाँ पर घबराइए मत, बस दस मिनट का ही आगे है और इसके बाद मैं समाप्त करूँगा चैप्टर।
और हाँ गाइस, यहाँ पर और भी बातें जो कि आप देख सकते हैं। तो वैसी अभिक्रिया जिसमें अपचयन अथवा उपचयन दोनों एक साथ हो तो वही आपको क्या कहलाता है, रेडॉक्स अभिक्रिया। यानी यहाँ पर आपके सामने जो अभिक्रिया हुआ इसमें दोनों अभिक्रिया साथ हो गया, यानी ऑक्सीजन भी हट गया और ऑक्सीजन भी जुड़ गया, तो यह आपको क्या कहलाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया, यानी दोनों अपचयन तथा उपचयन अभिक्रिया दोनों साथ ही होगा ना, तो वह आपको क्या कहलाएगा, रेडॉक्स अभिक्रिया। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो इजीली आप देखें तो दैनिक जीवन में उपचयन, यानी उपचयन का मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना। तो भाई दैनिक जीवन में जब ऑक्सीजन जुड़ता है तो उपचयन में, यार उपचयन यानी जुड़ना ऑक्सीजन का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दैनिक जीवन यानी रोज रोज जो हमारा उपचयन में अभिक्रिया यानी ऑक्सीजन का जुड़ना, उसमें जो प्रभाव उसका पड़ता है वो क्या पड़ता है, यानी दैनिक जीवन में यानी रोज रोज में क्या क्या होता है ऑक्सीजन को जुड़ने से, वे मतलब क्या प्रभाव पड़ता है, वे आप इजीली यहाँ पर संपर्क सकते हैं, ए, संपर्क नहीं आप देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो पहला आता है संक्षारण। तो हमारा जो संक्षारण होता है यह अब क्या होता है, तो अगर आप इजीली समझेंगे और देखेंगे तो आपको बहुत ही बारीकी से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा हुआ क्या है कि जब कोई धातु, अगर मानते हैं कोई भी धातु है, ठीक है, तो कोई धातु आर्द्रता यानी नमी, वायु और पानी और अम्ल आदि के संपर्क में, जरा से इसको हम ब्रैकेट में करते हैं और इसके बाद मैं आपको क्लियर डिटेल्स में समझाने का प्रयास करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखें कि जब कोई धातु आर्द्रता, वायु और पानी और अम्ल इत्यादि के संपर्क में, यानी वे सब के पास अगर, अगर आपको देखने को मिलेगा तो हमारा वहाँ पर का जो तत्व होगा ना, यानी धातु जो होगा वह क्या हो जाएगा, संक्षारित हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि कोई भी धातु आर्द्रता यानी नमी और वायु, आ, पानी और अम्ल यानी खट्टे पदार्थ, तो आदि के संपर्क में, यानी आदि मतलब और बहुत सारे, तो आदि के संपर्क में आता है तो वह जो धातु है ना क्या हो जाता है, संक्षारित हो जाता है, यानी वह नष्ट हो जाता है, वह धातु कमजोर रूप वाला हो जाता है। जैसे अगर आप एग्जाम्पल देखेंगे तो इजीली आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आप देखिए लोहे पर जंग लगना, यार लोहा तो क्या होता है चमकदार, यार धातु कोई भी क्या होता है चमकदार ही होता है, तो लोहा पर जैसे ही जंग लग गया तो यार भूरा कलर का हो जाता है।
तो यह आपको क्या है, ये आपको उपचयन यानी ऑक्सीजन के जुड़ने पर क्या हो गया, हमारा जो लोहा है वो जंग पकड़ लिया और वो हमारा कमज़ोर हो गया। और इसको बचाने के लिए क्या है उपाय, तो हम उसको पेंट करके रखेंगे या ग्रीस लगा करके रखेंगे, तो इससे हमारा जो धातु होगा क्या होगा, ज़्यादा दिनों तक टिकेगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप और भी उदाहरण देखें तो लिखा हुआ है चांदी पर काली परत। हमारा जो चांदी भी क्या होता है, धातु होता है। तो गाइस अगर आप इजीली देखोगे तो धातु हमारा जो चांदी होता है ना, चांदी पर काली परत चढ़ जाती है। तो गाइस वो आपको क्या है, यह आपको ऑक्सीजन का जुड़ना यानी उपचयन अभिक्रिया के ये सब क्या है, प्रभाव है। तो आप यह भी देख सकते हैं, आप तांबे पर हरी परत जमना, यह भी क्या है, संक्षारण का क्या है, उदाहरण है, ठीक है। तो और एक आता है दैनिक जीवन में हमारा जो उपचयन होता है यानी ऑक्सीजन का जुड़ने में जो अभिकारक अभिक्रिया का जो प्रभाव होता है, एक और होता है जो कि आप इजीली देख सकते हैं। एक होता है विकृत गंधिता। अब हम समझते हैं कि विकृत गंधिता आखिर होता क्या। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वसा, यानी वसा यानी कह सकते हैं तेल। तो यहाँ पर परिभाषा लिखा हुआ है कि वसा युक्त यानी तैलीय पदार्थ, तैलीय यानी तेल वाला, खाद्य सामग्री यानी खाने वाली, ठीक है, सामान, तो वायु के संपर्क में आने पर उपचयित यानी वायु में मिलना, तो यहाँ पर उपचयित हो जाती है, जिससे उसका स्वाद और गंध में परिवर्तन हो जाता है। एग्जाम्पल आप समझोगे यार कि हमारा जो ऐसे आप समझते हैं जो हमारा जो चिप्स की थैली होता है, नमकीन की थैली होती है, यानी कुरकुरे का जो हमारा थैली होता है जो तेल से बना होता है, उसमें कभी आप देखे हैं कि हमारा जो पैकेट होता है, पैकेट में क्या होता है कि वो सेप रहता है, तो सेप रहता है तो उसमें हमारा नाइट्रोजन गैस होता है। वो जैसे ये बाहर खोलते हैं, अगर जैसे आप ऐसे समझिए, आपके अगर दुकान है तो इजीली समझ सकते हैं, जैसे हमारा मिक्सर होता है, अगर कोई दुकानदार लेने सामान लेने अगर आता है तो मतलब कोई ग्राहक आता है मतलब सामान लेने, तो यार उसको अगर हम खुला डालमोट देते हैं तो वो कहता है कि यार इसमें ना हवा लगे थोड़ी सी, इसको मैं गंध जो है ना बेकार हो गया, यानी पूरा इतना ख़राब बदबू आ रही है ना, बहुत ही ख़राब आ रही है, और इसका स्वाद क्या है, उहुं, उहुं, हम नहीं खाएंगे। तो गाइस विकृत गंधिता में क्या होता है कि सामान हमारा क्या होता है ख़राब हो जाता है और उसके और गंध भी क्या ख़राब ख़राब महकने लगती है, ठीक है। तो विकृत गंधिता भी आपको क्लियर हो गई होगी। तो आप और इसको और भी एक उपाय है, जैसे आपका घरों में अगर फ्रिज है तो उससे भी हम सेप रख सकते हैं, ठीक है। तो हमारा अगर आपसे पूछ दिया जाए सवाल कि चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी जाती है, तो गाइस क्या बताओगे, तो आपको बतानी है नाइट्रोजन, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें।
तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार और वो भी तापमान के आधार पर। जी हाँ गाइस, तापमान के आधार पर, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर हमारा जो परिभाषा है तापमान के आधार पर लिखा हुआ है कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार तापमान के आधार पर हमारा कितने होते हैं, दो होते हैं। सॉरी, यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं। तो यहाँ पर कितने होते हैं, दो होते हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पर पहला जो होता है ऊष्माक्षेपी और इसके बाद है ऊष्माशोपी अभिक्रिया। तो सबसे पहले हम आपको समझाते हैं ऊष्माशोपी अभिक्रिया, इसके बाद हम समझाएंगे ऊष्माक्षेपी। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ऊष्माशोपी, तो जिन अभिक्रिया में अभिकारक को तोड़ने के लिए, जी हाँ गाइस मैंने पीछे बताया था अभिकारक को तोड़ने के लिए ऊष्मा, प्रकाश और वैद्युत के द्वारा उसमें तोड़ा जाता था। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो जिन पदार्थों में अभिकारक को तोड़ने के लिए ऊष्मा यानी गर्मी और प्रकाश और इसके बाद वैद्युत यानी बिजली का वहाँ पर जरूरत होता है यानी आवश्यक होता है, तो गाइस वह आपको क्या कहलाता है, ऊष्माशोपी। ऊष्माशोपी आपको यह अभिक्रिया कहलाएगा। तो एग्जाम्पल आप देखेंगे तो वियोजन अभिक्रिया में जो जो मैंने वहाँ पर तीन यहाँ पर जो दिए थे वही आपको क्या है, ऊष्माक्षेपी का, ऊष्माशोपी का क्या है, उदाहरण है। तो यह भी बात आपको यार क्लियर हो गई होगी। तो अब हम समझते हैं ऊष्माक्षेपी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का जो डिफिनेशन है कुछ इस प्रकार की है कि गाइस जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ, जैसे जब कोई अभिक्रिया होता है तो उत्पाद भी बनता है, बनता है ना, तो उसके साथ साथ गर्मी का भी वहाँ पर बनता, गर्मी, गर्मी भी वहाँ पर बनता है। यानी यहाँ पर देख सकते हैं ऊष्मा का भी क्या होता है, उत्सर्जन होता है। यानी जब अभिक्रिया होता है तो उसमें उत्पाद तो बनता ही बनता है और इसके बाद उसमें ऊष्मा भी बनती है गाइस। इजीली अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी। तो सी एच फोर यानी मीथेन, ये क्या है, गैस है, और इसके बाद ओ टू यानी ऑक्सीजन, ये जब दोनों अभिक्रिया करते हैं, जब आपस में मिलते हैं तो आपको क्या क्या निर्माण करते हैं, तो सी ओ टू, ठीक है, यानी गैस। और इसके बाद आप इजीली देखोगे यार तो क्या है, तो टू एच टू यानी कह सकते हैं यह क्या है, एक गैस ही है, यानी टू एच टू यानी यह क्या है, जल है। तो यह होगा आपको वाष्प के रूप में, यानी आप जैसे खाना बनता है तो यार खाना बनता है तो आप देखे होंगे यार उसमें से वाष्प निकलती है, तो उस रूप में क्या निकलेगा, यहाँ पर जल निकलेगा और इसके बाद निकलेगा ऊष्मा। तो यानी जिन अभिक्रिया में उत्पाद के साथ साथ अगर गर्मी भी निकलेगा तो गाइस वही तो है आपका क्या, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो यह बात आपको समझ आई कि नहीं आई? मुझे आशा है कि आपको यह बात समझ आ गई होगी।
तो गाइज स्वागत है हमारा प्लेटफॉर्म science mahal पर। अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो ना गाइज तो बस एक सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो तो यार बस एक सब्सक्राइब कर देना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना। और अगर आप इसके और भी अगले चैप्टर को देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पर प्लेलिस्ट बना हुआ है और वहाँ से आप बहुत सारे चैप्टर को देख सकते हैं। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो बस आप मुझे एक सब्सक्राइब कर देना यार, और कुछ नहीं, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो यहीं पर समाप्त होता है, मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ। तो हमारा जो चैप्टर था समाप्त हो गया। अगर आपको कुछ भी डाउट होगा ना तो यार नीचे यार बहुत चीज़ें लिख देना, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो यहीं पर समाप्त होता है, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ।